हेलो दोस्तों, welcome to the LS Technic classes. दोस्तों मैं लोकेश स्वागत करता हूं आपका LS Technic क्लासेज में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं फॉर्म भरते समय फ़ोटो और sign ki size kaise set की जाती है और कौन सा सॉफ्टवेयर यूज लिया जाता है photo Sign को सेट करने के लिए। चलिए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं कि किस प्रकार हमें साइज को सेट करना होता है। यदि आप स्वयं फॉर्म भरते हैं तो आपको अब photo Sign की जो साइज़ है उसको सेट करने में कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, जिससे आपको पूरी वीडियो समझ आ सके और photo Sign कैसे हम सेट करते हैं वो हम सीख सकें। स्टार्ट करते हैं और खोलते हैं सबसे पहले सॉफ्टवेयर mspaint। Painting यहाँ ऑप्शन हम खोलेंगे, mspaint software खोलेंगे और इस सॉफ्टवेयर में हम सेट करेंगे फ़ोटो और साइज, sign की जो साइज़ है उसको हम सेट करना सीखेंगे कैसे सेट करते हैं। यहाँ हम फाइल मेन्यू में जाएंगे और हमने जो, जो फाइल जो स्कैन की हुई फाइल है जिसमें फ़ोटो और sign स्कैन कर रखे हैं उसको ओपन करेंगे। ओपन पर जाएं और यहाँ जहाँ भी सेव है वहाँ आप वो उस फोल्डर को सेलेक्ट करें। जैसे कि मैंने डेस्कटॉप पर सेव कर रखा है तो यहाँ से ये सेलेक्ट की फाइल और यहाँ ओपन। ओपन करने के बाद ये आपके फ़ोटो और sign यहाँ पर ओपन हो गए हैं। अब इनको कैसे सेट करना है, काटना है, तो वो आप यहाँ सेट कर सकते हो। तो यहाँ हम जाएंगे mspaint का जो यहाँ पर ये सेलेक्ट टूल है, सेलेक्ट टूल पर जाते हैं और यहाँ से इसको सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करें फोटो को, सेलेक्ट करें जहाँ तक हमें काटना है, सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ क्रॉप टूल है, क्रॉप टूल पर क्लिक करेंगे या कंट्रोल शिफ्ट के साथ एक्स बटन दबाएंगे तो यहाँ ये कट गया है, क्रॉप हो गया। ठीक है, अब क्रॉप करने के बाद इसको हम करेंगे सेव। सेव करेंगे लेकिन सेव से नहीं, सेव एज से करेंगे, क्योंकि हमें वो पहले वाली फाइल भी चाहिए जो हमने स्कैन कर रखी है इसमें, क्योंकि हमें उसमें से अभी sign भी लेने हैं। तो इसको सेव एज करेंगे, सेव एज करेंगे और सेव एज करें जेपीजी पिक्चर में। ठीक है, सेव एज पर जाकर क्लिक कर सकते हो या आप डायरेक्ट F12 दबा सकते हो। फंक्शन की जो है F12 दबाओगे तो सेव एज का ही ऑप्शन आएगा। अब इसमें आप फोटो की जगह यहाँ फोटो के नाम से इसको सेव कर सकते हो। तो ये फोटो हमने फोटो के नाम से सेव किया, जिसका भी फोटो है उसका नाम से हम इसको सेव कर सकते हैं। तो यहाँ सेव पर क्लिक करें, ये जेपीजी फॉर्मेट हो गया। सेव क्लिक करें। सेव करते ही आप यहाँ देख सकते हैं कि इसकी जो स्टेटस बार है, ये स्टेटस बार है, इस पर यहाँ साइज आ रही है। आप देख सकते हो नीचे की साइड साइज दिखाया हुआ है इसकी 27 KB। आपको जितनी भी सेट करनी है वो साइज यहाँ से रीसेट कर सकते हो। आप यहाँ रिसाइज में जाएंगे और रिसाइज पर क्लिक करके इसकी साइज को कम कर सकते हैं। जैसे पिक्सल्स को घटाएं बढ़ाएं, पिक्सल्स पर जाएं और हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल यानी आड़ा, चौड़ाई कितनी पिक्सल रखनी है और ऊंचाई हाइट वर्टिकल कितनी पिक्सल रखनी है वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। दिए गए मापदंड के अनुसार जो भी आपको निर्देश दिए हुए होते हैं फॉर्म भरने के लिए उसके अनुसार आप इसमें सेट कर सकते हो और size set हो जाएगी। यहाँ हम जैसे इसको 200 करें, यहाँ ऑटोमेटिक ले लेता है। आप चाहें कि दोनों को अलग अलग सेट करना है तो ये जो बीच वाला बिंदु है मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो, इस रेशियो को, इस अनुपात वाले ऑप्शन को हटा देंगे। यहाँ से क्लिक करें तो ये हट गया। अब आप यहाँ पर कितना भी करो एक साइड और दूसरी साइड कितना भी करो, ये ऑटोमेटिक चेंज नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अगर दोनों का रेशियो आपको बराबर रखना है तो इस ऑप्शन को यस रखेंगे और यहाँ से ओके करेंगे। तो यहाँ ये साइज बदल गया। अब इसको हम सेव करेंगे तो सेव करते ही देखो यहाँ पर अब इसके साइज बदल गई है, चौबीस पॉइंट नौ के बी रह गई है। तो इस तरह से हमने फोटो को सेट किया। अब हम चलते हैं वापस से sign को कैसे सेट करेंगे। sign को वापस लाने के लिए हम यूज लेंगे यही इसी फाइल में से हम दबाएं कंट्रोल जेड। कंट्रोल जेड जो कि अंडू कमांड काम करता है। कंट्रोल जेड करते ही जो हमारी स्कैन की हुई फाइल थी वो पूरी फाइल यहाँ पर आ गई है। अब इसमें sign भी है तो इस sign को हम क्रॉप कर लेते हैं। क्रॉप करने के लिए वही सेलेक्ट टूल पर जाएंगे। सेलेक्ट टूल पर गए और यहाँ से इसको सेलेक्ट करें, जितना आपको सेलेक्ट करना है sign को सही से सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करने के बाद वही क्रॉप बटन पर क्लिक करें या कंट्रोल शिफ्ट के साथ एक्स दबाएं। क्रॉप पर क्लिक किया तो बाकी सब डेटा हट गया है और sign आपका ओनली रह गया है। ये sign क्रॉप हो गया। अब क्रॉप करने के बाद वापस इसे भी सेव करेंगे। सेव करेंगे लेकिन वही सेव एज ऑप्शन के जरिए एफ ट्वेल्व दबाओ या सेव पर क्लिक करो, सेव एज पर क्लिक करो। यहाँ सेव एज पर जाएं और यहाँ जेपीजी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ इसको sign के नाम से, जिसका भी sign है उसके नाम से sign set करें, इसको sign के नाम से सेव करें। तो यहाँ देख सकते हो आप, इसमें हमें पुरानी फाइल भी दिख रही है, फोटो बना हुआ है और ये sign की फाइल भी सेव हो जाएगी। सेव करते ही ये फाइल सेव हो जाती है और इसकी साइज भी आपको यहाँ दिखाई दे रही है, साइज तेरह पॉइंट वन के बी। तो यहाँ से ये हमें लाइव शो कर देता है साइज इतनी, इसकी कितनी साइज है, ये आप चेक कर सकते हो कि ये साइज सही है या नहीं है। अगर इस, ये सही है तो ठीक है, अन्यथा इसको बदल सकते हो। वही रिसाइज पर जाकर आप इसको जो निर्देश हैं उनके अनुसार सेट कर सकते हो, जो भी फॉर्म भरने के निर्देश हैं उनके अनुसार। ठीक है दोस्तों, यहाँ अगर यदि आपको स्टेटस बार पर साइज नहीं दिखाई दे रही है तो आप इसकी साइज इसको क्लोज करके फाइल को जो आपके डेस्कटॉप पर फाइल है उस पर जाकर क्लिक करके देख सकते हो। यहाँ भी आपको नाम के साथ ये दिखा देगा। तीसरा तरीका इसकी साइज को चेक करने का, यहाँ से राइट क्लिक करें और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ इसमें प्रॉपर्टीज को यूज लें। क्या यूज लें, प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टीज ऑन करें और यहाँ आप इसकी साइज देख सकते हो। साइज क्या दे रखी है, चौबीस पॉइंट नौ के बी। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से इसकी साइज को हम चेक कर सकते हैं और जो साइज डिमांड की गई है, जो साइज निर्देशों में दी गई है, वो ही size set कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ आई होगी और अच्छे से आप इसके बाद सारे photo Sign को सेट कर सकते हो और आपको फॉर्म में, फॉर्म भरने में आने वाली जो समस्या है वो नहीं आएगी। ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी जरूर कीजिएगा दोस्तों। धन्यवाद, थैंक यू.